इस वीडियो में एक ऐसे ख़बर बताने वाली हो जिसको सुनके आप लोग खुद हैरान हो जाएंगे कि ऐसा कैसे हो सकता है जिहां एक भाई की टाम टूटी उसके बतले दूसरा भाई सेना में भरती हो गया इतनी चौका देने वाली ख़बर है ये तो आखिर तक जुरूर बने रहीएगा और पूरी ख़बर क्या पूरा मामला क्या है विस्तार में बताती हूँ क्या खुलासा हुआ और फिर कैसे नकली अगनिवीर को पकड़ा गया अगनिवीर जीडी पत पर दो तीन तक कार किया था अभियारती ट्रेनिंग सेंटर में जाते समय बायोमेट्रिक सिस्टम से उसके जाच की गई चाच के दौरान पाया गया की वहें फटजे दस्तावेच पर अगनिवीर पत पर बहल हुआ है इस संबंद में रेजमेंट के सेना भर्ती बोट अधिकारी मेजर अंकुर कुमार मिश्रा ने स्थाननिये आना में विकास कुमार के विरुद मामला दर्ज किया है गिरफतार विकास कुमार जिला मुझफरपुर का निवासी है गिरफतार विकास से आर्वी इंटेलिजन्स ब्यूरो ने पूछताच की अगनिवीर जीडी पत पर भरती होने के लिए BIRC 25 अपरल को पहुचा अभियारती विकास को ट्रेनिंग पर भीजने से पहले भी Biometric जाच के दौरान फर्जी पाया गया और फर्जी दस्तवेज भी बरामत किये गए सेने अधिकारी ने अभियारती विकास को हिरासत में लेकर पूछताच की और Army Intelligence Bureau ने विकास से पूछताच की गिरफतार विकास के पास बिस्तवेज भी फर्जी है विकास से पूछताच के बाद गिरासत में भेज दिया यह हम अपनी वीडियो से पहले भी बताते आये हैं कि आपको Army में जाना है अगर वो आपका सपना है बहुत अच्छी बाद है लेकिन आपको कभी भी किसी भी गलत रास्ते का इस्तेमाल करके फर्जी दस्तवेजों के अधार पे कभी भी Army में नहीं जाना चीए और कहीं भी नहीं जाना चीए फर्जी चीजें कहीं ना कहीं कभी ना कभी सामने आती हैं और पकड़ी जाती है और इससे आपका future long term में बहुत जादा effect कर पाएगा जैसे कि इस case में विकास का हुआ तो आपको कभी भी फर्जी दस्तवेजों पे और किसी भी गलत राष्टे पे चलकर किसी भी नौकरी आर्मी की बात नहीं या किसी भी नौकरी की बात है आपको किसी भी नौकरी में फर्जी दस्तवेज छूट बोलकर गलत राष्टे पे चलकर नहीं जाना है अगर आपके आपको जूट बोलना आपको फर्जी दस्तवीजों की मदद लेना इन सब की जरूरत नहीं पढ़नी चाहिए अगर आप कुछ करना चाहते हैं आपके अंदर जजबा है आपके अंदर जुनून है तो आपको महनत करनी चाहिए और महनत करने के बाद आपको आपकी मनजल जरूरत बिल्कुल भी नहीं है हम तो आपको यही इसला देंगे कि आप किसी भी गलत रस्ते पे या किसी भी फर्जी दस्तवीजों के दंपे या जूट के दंपे आगे ना पड़ें या किसी भी छेत्र में ना जाए अपनी काबलियत के दंपे जाए आपके क्या बचार है आप कैसे देख रहे हैं इस पूरे मुद्दे को वो मुझे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा जै हूँ आपके साथ आपकी पत्रकार नैना शर्मा फिर से मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ तब तक कले बने रही है मेरे साथ चैहिंद चैह भारत